ओम प्रकाश हमारे साथ हमारे कॉलर फोन लाइन पर मौजूद हैं उनका रूप करते हैं जी ओम प्रकाश बताएं आपको क्या परेशानी है सबसे पहले अपनी उम्र बताएं और कहां से बोल रही ये भी बताएं जी मैं जम्मू से बोलाओ मैडम जी उम्र है मेरी 55 जी फरमाईए क्या सवाल है आपका आज जी निसका जगता आदा बादा जी आजगता जी मैं मेरे ब्रेन में ठोली है अच्छा ब्रेन के अंदर ठोली है ये कम से कम जाना ने दुकर 10-11 साथ हो गया इस बात को बहुत क्या दिया की इंसका प्रेशन होगा और ब्रेन का प्रेशन के लिए उन्होंने पैसे बहुत मांगे थे मैं पैसा देने की हैसी इतनी रखता और उसकी वज़ए से मेरी नजर भी दब चुकी है जैने कि जान चुकी है अमर कितनी आप यहां ओमर ही मेरी 55 साथ है तकलीफ है क लिवर्ट सेंप की दवाए बगारा अन्मी दवाई नगी खात्व होगा तो इस ब्रेशन के अंदर आँखों की रोशनी जा चुती है उसकी बज़ा से डर्टर कहते है कि अर्चोली की बज़ा से यह नार आपनी है नार प्रेशन के अंदर वो दॉट चुकी है अगर अगर अगरेशन हो जाए अर्चोली बाहर आ जाए या फिकल जाए तो आपकी नजर चुक हो जाएगी जनी के आँखों में दर्द भी होता है यह से कोई चेल लगाता हूं सब्सक्तों का यह मसाला बगारा रखीचन में बनाते हैं गरवाले लगता है दुवा बगारा लगता है यह कर रहा है रखीचन में आपका टीवी में प्रोग्राम देखा दो मैंने किसी और भी बात था की किसी ने में रखागी दर्टर से बात करवा आप रहे तो सब्सक्ता है अगर आपके ओपर कोई किर्पा करदा है आल्ला मिया रहा है में हो जाए पोड़ा बोड़ा चीक है कांट्रेक्ट में रहें राप्ते में रहें और एक दवा में बता रहा हूं और वो बहुत सस्ती दवा है और लेकिन उसको गौर से सुनना बहुत जरूरी है गौर से सुनेंगे तो समझ पाएंगे नहीं तो कुछ गलती कर देंगे देखिए जो दवा मैं आपको बताना जा रहा हूँ, उसको कहते हैं धतूरा सफद. अच्छा दो किसम के धतूरे आते हैं, एक काला और एक सफद. तो काला बहुत होता है, डिऩरो का तो नाम यह मुत लीजे. और धतूरा सफद उसे कहते हैं, लेकिन वो देखने में हलका पीले रंका होता है ऐसा जैसे बिलकुल मिर्च के बीज होते हैं जैसे मिर्ची जो लाल मिर्ची आप देखते हैं उसके अंदर जो बीज निकलता है बिलकुल वैसा होता है लेकिन वो खाने में बिलकुल फीका होता है जबके मिर्च का बीज आप खा लें तो आपके मिर्चे लग जाती हैं मूँ में और ये बिलकु फीका होता है बिलकु फीका आपको कुछ स्वादी नहीं आता ये चार पीस इसके इसे जादा नहीं खा सकते रोजाना चार पीस सुबा खाने के बाद चबा के खा लें बिलकु मिर्ची के बीच से जैसे होता है वो वैसा ही रंग होता है और चार-पीश रात को चार-पीश रात को खाने के बाद चबा के खा लें पानी खूब प्यास भी लगेगी इसको खाने से प्यास लेगी और ये इसका मिज़ाद जो है उओ खुश्क है तो ये आपकी उस गाट को जो आपके सर में है उसको खुश करेगा और मैं दूआ के साथ आपको ये नस्खा बता रहा हूँ कि आपको उपर वाला वाइदा दे क्योंकि आपकर काफी जिम्मेदारियां भी होंगी ये इस्तमाल करें और जैसी आपको कुछ फाइदा लगे तो आप हमें दुबारा राफ्ता करें ताके हम इस से आगे की मदद कर सकें खतीब साहिबा महारास्ट से हमारे साथ फून लाइन पर माजूद है मारी कॉला हकीम साथ से बात करना चाहती है उनका रुक कर लेते हैं जी खतीब जी बताएं कैसी हैं आप क्या परिशानी हैं आपको जी बताएं कैसी हैं आप क्या परिशानी हैं हकीम साथ से बात कर सकती हैं आप वाले असलाम जी फर्माई ये क्या सवाल है आपका जी ये हाथ पहरों में कटली होती जोड़ों में वाथी में ज्या बात से जोड़ोगे वार्षी तक्ली होती क्या उम्र है यह वार्षी तक्ली होती हाथ पैरों में जी उम्र बता दें आप अपनी एक उन तक्राव 49 49 ठीक है अब ध्यान से सुनिए आप अचो देखे एक बहुत अच्छा घरेल नस्खा है और बेशतर लोग उससे ठीक हो जाते है और वो नस्खा है इस तरह के मेथी मेथी के दाना जो आपके किचन में होता है मेथी अलसी मेथी अलसी सौट सौ सौ ग्राम लीजे और सौ ग्राम लीजे गाउन सिया यानि काला गाउन काला गाउन देख लें के कड़वा होता है जायके में बहुत ज्यादा और इतना बड़ा बड़ा होता है बाकी गाउन तो छोटे छोटे आपने देखे हो मिलते हैं लेकिन ये गौन काफी बड़ा बड़ा होता है और जायके में इंतहाई कड़वा होता है दूसरे गौन सब जायके में फीके होते हैं लेकिन ये कड़वा होता है तो इसे देखके लेना क्योंकि काफी महेंगा भी आता है और नकली बहुत मिलता है और मुश्किल से मिलता है न पानी के साथ, दूद के साथ, यूज के साथ, दो महीने तक लें, तो आपको फाइदा होना मुम्किन है। दिली से पुझा हमारे साथ मौझूद है फोन लाइन पर, जी पुझा, बताएं, आपको क्या परिशानी है, क्या सवाल है आपका। मैं मेल देती, मैं मघ सवाल हुक है या किम न है m तो आपके उम्र क्या है पुझा? 27 सल जी पहली बार हुआ है या हमेशा ऐसा होता है पहली बार हो एक्चली रुक रुके तो हमेशा से है लेकिन वो जो जब आता है तो यह चीज दो बार मन्त में दो बार हुआ है यह पहली बार हुआ ठीक पूजा लेखिये एक नस्खा बता रहा हुआ आपको वो आप लीजे महीना दो महीना तो आपकी ये परिशानी बहुत आसानी से ठीक होना मुमकिन है जिन लोग भी पेरियर्स की परिशानी है देखिये मको का पत्ता मको एक मशूर दवा है जो इसका पत्ता इस्तिमाल करना है 100 ग्राम लेजी मको का पत्ता कासनी का पत्ता और धनिया मको का पत्ता कासनी का पत्ता धनिया इन तीन चीजों को खुब बारिक पौडर बनाकर आप आदा चमश यानि दो धाई ग्राम रोजाना पानी के साथ एक से दो बार तक खा लिया करें, अगर यह आप महीना दो महीना खाएंगे तो आपकी परिशानी ठीक होना उम्मकिन है. अच्छा अच्छा, बड़ा अच्छा सवाल की है. अगर देखें, युनानी में बालिग मानते हैं बारा साल के लोगों को, जो भी बारा साल से ज़्यादा का है, वो बालिग है. और बालिग आदमी की खुराक एक सी होती है, अगरत हो या मर्द हो. और अभी काले गौन पर य के ये ऐसी दवा है काले गौन के जिसके बगएर कोई भी दर्द की बहत्रीन दवा बनना नामुम्किन है. तो बेश्रक ये महिंगी आती है, लेकिन ये दवा असली हासिल करना एक बड़ा कमाल है. आपकी तब्यद ठीक होना बड़ा कमाल नहीं है, इसके नताइज बहुत जिसको किसी बी दवा से फायदा नहीं हो, गाला गौन की आद़ा भुराक सुभा आद़ा भुराक शाम, यहनि आदा ग्राम, सुभा आधा ग्राम शाम खाने के बाढ़ लें. शबर करें, इक दू महीने शबर करें, तो आपको मुकंबल फायदा होना मुम्कीन है. रिजवाना और फरहीन से हैं, उनसे बात कर लेते हैं, उनका रूप करते हैं, बहुत देर से निजार कर रहे हैं हाकिन से बात करने के लिए जी रिजवाना जी, कैसी है आप? आजी, मैं अच्य गूर्व अलिकुम अलिकुम जी, बताएं क्या परेशानी आपको हसर! मुझे हर का किं साथ के बात करनी था? जी जी, फरमाईये, मैंसे सुन रहू हूं अधा? और ऐस बारे में इसे हिटांपने अच्छा क्या बताया, डॉक्टर ने क्या बताया, कोई रिपोर्ट से आपकी उसमें क्या आया है, बता दीजिया आप, तो मैं आपकी मदद करने को शुक्र वहाँ, आपकी उमर कितनी है? मेरी उमर 34 है ठीके, और दो डॉक्टर में बताया था कि सब कुछ नॉर्मल है लेकिन इसका प्रॉब्लम है ठीक है चाह देखे किसी को भी अगर सब कुछ नॉर्मल है तो बच्चा होना मुम्किन है और मर्द और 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 अगर कोई खामी नहीं मर्द के जरासी पूरे होने चाहिए और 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 को हैज जरूर होना चाहिए और अंडे जरूर बनने चाहिए कभी-कभी औरतों के अंडे कमजोर बनते हैं यानि जिसे पानी के बुलबुले होते हैं इस तरह से उनके अंडे होते बनते और फूट जाते तो मुझे अमीद है कि आपको फायदा हो जाएगा थोड़ा सबर करना महीन मतालिक बहुत एहम डॉक्टर्स हैं आप उसे कह सकती है कि मुझे फिमेल डॉक्टर से बात करनी तो वो आपकी सारी तफसील लेंगी मुम्किन हुआ तो आपकी रिपोर्ट्स भी मंगा लेंगी जो आपने तश्खीश कराई होगी वो भी मंगा लेंगी और घरे लिन उसका क्योंकि आप मुझे से तलब करते हैं तो मैं घरे लिन उसका बिताता हूं अस्वागंदा जिसे हिंदी में कहते हैं अस्वागंदा हम लोग कहते है अजगन नागोरी ऐसा ले लिजए अजगन अजवागंदा पचास ग्राम और दो सो ग्राम लिजए 200 ग्राम धनिया और 100 ग्राम आपको लेना है मौरिंगा का गौन मौरिंगा का गौन का भी यह हाल है कि बहुत महेंगा मिलता है बहुत नकली मिलता है तो वो मौदबर जगा से लेना चाहिए और यह जायके में मौरिंगा का गौन ऐसा जिसा खारा पानी होता है अगर आप इसको पानी में डालेंगे पाउडर बना के तो खारा पानी जिसा हो जाएगा और गाड़ा कर देगा पानी को तो 200 गिराम धनिया 100 गिराम आउला 100 गिराम मौरिंगा का गौन पाउडर बना लें और इसके दो ग्राम से तीन ग्राम रोजाना आप और आपके शोहर इसको खाएं दो ग्राम रोजाना एक मरतबा रात को सोते वक्त दूसरे भी ले सकते पानी से भी ले सकते अस्गंद की खुराक इसमें 100 ग्राम रहेगी सो ग्राम अजगन, दो सो ग्राम धनिया, सो ग्राम आवला और सो ग्राम मौरिंगा का गौन, पाउडर बनाएं, दो से तीन ग्राम बस एक खुराक रोजाना, दूद्ध या पानी से ले, सबर करें आप माह में महीने में कभी भी साहिब उम्मीद हो सकते, आप अपने पर नज कुका है, जो नुसका मैं आपको पेश कर रहा हूँ.